हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज आपके साथ मैं और एक बहुत ही खूबसूरत mangalsutra design शेयर करने वाली हूँ। मंगलसूत्र बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया ब्लैक मोती, इस तरह का पेंडेंट। यहाँ पर आप कोई भी पेंडेंट ले सकते हो। यहाँ पर मैंने इस तरह के क्रिस्टल वाले ब्लैक मोती लिया है, दो सुई। यहाँ पर मैंने लिया स्क्रू। पहले यहाँ पर हमें धागा लेना है। धागे को इस तरह से फोल्ड करते हुए डबल लेयर धागा लेना है। आपको यहाँ पर जितना लॉन्ग मंगलसूत्र चाहिए यहाँ पर आप उतना धागा ले सकते हो। यहाँ पर मैंने कट लगाकर इस तरह से बांध दिया है। यहाँ पर मैंने इतना धागा लिया है। धागे को यहाँ पर हमें आगे की ओर अलग अलग कर लेना है। दोनों धागों को यहाँ पर हमें सुई से बांध देना है। सुई में मैंने सिला वाला धागा पूरा इस तरह से बांध लिया है। पहले एक सुई में यहाँ पर हमें ब्लैक मोती पुरो लेना है। तो यहाँ पर मैंने अंदाजे ब्लैक मोती पुरोया है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से ब्लैक मोती पुरो सकते हो। यहाँ पर मैंने इतने ब्लैक मोती पुरो लिया है। इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरे धागे में भी ब्लैक मोती पुरो लेना है। ये देखिए, यहाँ पर हमें दोनों धागों में बराबर ब्लैक मोती को पुरो लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों में इस तरह से बराबर ब्लैक मोती को पुरो लिया है। अभी हम यहाँ पर दोनों सुई को मिलाकर इस तरह से क्रिस्टल वाला ब्लैक मोती पुरो लेना है। ये देखिए, यहाँ पर हमें दो क्रिस्टल वाले ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने दो इस तरह से क्रिस्टल वाले ब्लैक मोती पुरो लिया है। अभी यहाँ पर हमें फिर से धागे को अलग अलग कर लेना है। फिर से यहाँ पर हमें ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर भी मैंने अंदाजे ब्लैक मोती पुरोया है। यहाँ पर अब आप अपने हिसाब से मोती कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर अभी हमें दोनों धागों में बराबर इस तरह से ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों में इस तरह से बराबर ब्लैक मोती पुरो लिया है। अभी यहाँ पर हमें दोनों सुई को मिलाकर फिर से क्रिस्टल वाले दो ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने क्रिस्टल वाले मोती पुरो लिया है। फिर से यहाँ पर हमें धागे को अलग कर लेना है, ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों में बराबर ब्लैक मोती पुरो लिया है। अभी हमें फिर से क्रिस्टल वाले दो ब्लैक मोती पुरो लेना है।
यहाँ पर हमने एक साइड इतना बना लिया है, आपको जितना लॉन्ग चाहिए आप आगे यहाँ पर मोतियों को बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर अभी हमें पेंडेंट को लगा लेना है। तो यहाँ पर हमें सुई में इस तरह से पेंडेंट को पुरो लेना है और धागे को निकाल देना है। यहाँ पर हमें धागे को इस तरह से बीच में से पकड़ते हुए पेंडेंट को इस तरह से पुरो लेना है। यहाँ पर हमारा पेंडेंट इस तरह से अच्छे से फिक्स हो जाएगा। मोतियों को यहाँ पर हमें पेंडेंट की ओर लाना है। यहाँ पर हमारा पेंडेंट लग चुका है। अभी हमें इसी तरह से दूसरी साइड भी बना लेना है। यहाँ पर हमने दूसरी साइड बनाने के लिए उतना ही धागा लिया है। फिर से इसी तरह से बराबर यहाँ पर हमें ब्लैक मोती को पुरो लेना है। इसी तरह से यहाँ पर मोतियों को आगे पुरोते जाना है। यहाँ पर हमने ये साइड भी बना लिया, इसे भी हमें पेंडेंट को लगा लेना है। यहाँ पर हमें सुई में इस तरह से पेंडेंट को पुरो लेना है और सुई को निकाल देना है। यहाँ पर हमें बीच में से इस तरह से पकड़ते हुए पीछे की साइड इस तरह से पुरो लेना है। यहाँ पर आहिस्ता से ऊपर की ओर खींचना है। यहाँ पर हमारा पेंडेंट अच्छे से फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर हमारा दोनों साइड पेंडेंट लग चुका है। अभी हमें पीछे स्क्रू लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह का स्क्रू लिया है। पीछे यहाँ पर हमें सुई को बांध लेना है, स्क्रू को पुरो लेना है। यहाँ पर हमें सुई को निकाल देना है, स्क्रू के बराबर अच्छे से नॉट लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने स्क्रू को लगा लिया है। एक्स्ट्रा धागा हमें कट कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरी साइड भी स्क्रू को लगा लेना है।
यहाँ पर हमने दोनों साइड स्क्रू को लगा लिया है। तो यहाँ पर हमारा आज का ये बहुत ही खूबसूरत mangalsutra design तैयार है। आपको मेरी आज की ये मंगलसूत्र की design कैसे लगी आप मुझे कमेंट करना, और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें।